sitapur के कमलापुर थाने से महज 200 मीटर दूर बुजुर्ग दंपत्ति की दुस्साहसिक हत्याकांड के खुलासे का दावा करते हुए पुलिस ने हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया है। इस खुलासे में पुलिस ने दोहरे हत्याकांड की जो वजह बताई है उसे जानकर कोई भी हैरान रह जाएगा। पुलिस के मुताबिक महज किराए की दुकान खाली कराने के लिए इस सनसनीखेज डबल मर्डर को अंजाम दिया गया। पुलिस की थ्योरी के मुताबिक घर में अकेले रहने वाले दंपत्ति 75 वर्षीय वृद्ध जाकिर व उसकी 73 वर्षीय पत्नी चुन्नी को हत्यारों ने पीट पीट कर महज इसलिए मार डाला कि उन्होंने किराएदारों से 20 दिन पहले दुकान खाली करा ली थी। 5 हत्याभियुक्तों ने इस वारदात को अंजाम दिया। बताते हैं कि जब वृद्ध दंपत्ति की पिटाई की जा रही थी तो जाकिर ने बिस्वा में रहने वाले अपने बेटे को फोन मिलाकर इसकी सूचना दी। बेटे ने तत्काल डायल 112 को बताया, लेकिन जब तक पुलिस पहुंची तब तक हत्यारोपी घटना को अंजाम देकर फरार हो चुके थे। अपर पुलिस अधीक्षक दक्षिणी ने बताया कि दंपत्ति ने अपने घर की एक दुकान एक व्यक्ति को 2 से 3 वर्षों से किराए पर दी थी। किराए के विवाद को लेकर 20 दिन पहले दंपत्ति ने उससे दुकान खाली करवा ली थी। पुलिस के अनुसार जिसने दुकान किराए पर ली थी वह रविवार को अपने साथियों के साथ आया था और दंपत्ति से मारपीट किया। अतिरिक्त चोट लगने से दंपत्ति की मौत हो गई। परिजनों की तहरीर पर 5 नामजद लोगों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। उधर सोमवार की शाम कमलापुर के कब्रिस्तान पर दंपत्ति को सपुर्दे खाक कर दिया गया। इस दौरान कमलापुर के अलावा खैराबाद, रामपुर कला, अटरिया समेत कई थानों का पुलिस बल मुस्तैद रहा।
कल शाम को 8 बजे 112 नंबर की कॉल आई थी। उसमें बताया गया कि थाना कमलापुर के कमलापुर कस्बे में एक 75 साल उम्र के एक व्यक्ति जाकिर अली हैं, जिनकी अपने घर में लाश पड़ी हुई है और ऊपर उनकी पत्नी की भी लाश पड़ी हुई है। मौके पे हमारी पुलिस टीम, हम सब लोग गए। वहाँ पे जानकारी ये हुई कि जाकिर अली और उनकी पत्नी चुन्नी बेगम अपने घर में अकेले रहते थे। इनके और परिवार बिस्वा कस्बे में रहता है। इन्होंने विगत 2-3 वर्षों से एक व्यक्ति जो अजीत नाम का है उसको अपने घर में किराए की दुकान मोबाइल शॉप खोलने के लिए दिया था। किराया विवाद होने के पश्चात इन्होंने उस दुकान को विगत 20 दिन पहले खाली करा लिया। इसी बात से नाराज़ होकर अजीत अपने साथियों के साथ कल आया था और उस दिन के साथ मारपीट कर दिया। अत्यधिक चोट लगने से इनकी मौत हो गई। इनकी पत्नी ने छुड़ाने का प्रयास किया, उनकी भी पिटाई कर दी गई। अत्यधिक चोट आने से उनकी भी मौत हो गई। बाद में इन लोगों ने दरवाज़ा अंदर से बंद किया और बाहर से जीने से निकल के चले गए थे। मौके पे हम सब लोग गए, वहाँ पे इनका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और इनके परिजन ने 5 लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया था। पांचों को हम लोगों ने कल रात में गिरफ्तार कर लिया है। इस समय थाना कमलापुर में है, उनसे विस्तृत पूछताछ की जा रही है। दोनों मृतक व्यक्तियों की डेड बॉडी मर्चरी में है, पोस्टमार्टम का काम चल रहा है। मौके पर शांति व्यवस्था कायम है, आवश्यक पुलिस बल का बंदोबस्त कर दिया गया है।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.